जॉइंट उलोक्टेट्स से जिसे भाबा सब अमबेट करने वोड गंधियन कांग्रेश अउड़ उंटचेबल, गंधियन इमेंशिमेशन उफ उंटचेबल, स्टेट्स एंड माइनोरिटी, ए तीन डाकुमेंटरी इविडन्स में इन लोगों को जॉइंट उलोक्टेट्स म चुनकर जाने वाले लोगों को तलाल और भडुवा कहा, यह भाबा सब अमबेट करने कहा, यह समश्याए हमारी और समाधान अटल विहारी, तो यह होने वाला नहीं है, अंग्रेशों ने तो हिंदू मुसल्मान दो ही टुकडों में बाटा था, मगर ब्रामनों ने 6277 जा संताली चाती के टुकडों में बाटा, उन लोगों से हम उमीद करते हैं कि वो हम लोगों के लिए मान, सम्मान, समता, सुदंत्रता, बंदूता और न्याय पर आधारित समाज बना कर दे दे, जो लोग आरक्षन के विरोधी हैं, वो आरक्षन पर अमल करने का काम नहीं कर र बे-चिंता में करते रहते हैं, और उन लोगों से उम्वीद करते हैं, जो आरक्षन के विरोधी हैं, वो इस परामल करें। मैं ऐसा सूचता हूं कि ये जो सोचने का हमारा तरीका है, ये सोचने का तरीका सही नहीं है, ये तरीका सही नहीं माना जा सकता, इसे बहुत सारे लोग सही मानते हैं मगर मैं इसको सही नहीं मानते हैं कि ये विचार सही नहीं है क्योंकि इसकी वज़े से हम लोगों को जो करना चाहिए वो नहीं कर सकते हैं वो इसलिए साथियो बहरी बात तो ये हैं कि हम लोगों को जो आरक्षन के विरोधी है या सविधान के विरोधी है या सविधान की जो मौलिक बाते हैं उन पर अमल करने का काम नहीं कर रहे हैं हम लोग केवल उनका विरोध करने से या उनकी चर्चा करने मातर से इस समश्या का समाधान होने वाला नहीं क्योंकि हम चर्चा करते हैं कि जो सविधान के विरोधी है जो आरक्षन के विरोधी है वो सविधान पर अमल करे तो हम कुछ हो जाएंगे वो आरक्षन पर अमल करे तो हम कुछ हो जाएंगे यह होने वाला नहीं है वो ऐसा करने वाले नहीं है क्योंकि मुर्ख के हाथों में भी अगर कुलाडी दे दो और उसको कहो कि अपने पैर पर इस कुलाडी को चला कर काट दो तो मुर्ख भी अपने हाथ पर कुलाडी लेकर अपना पैर काटने के लिए राजी नहीं होता जो भारत का शाशक वर्ग है वो हम लोगों के हक और अधिकार पर अमल करके आपको अधिकार संपन बना कर अपने पैरों पर कुलाडी मारने का काम क्यों करेगा इतना गदा और इतना नलायक तो है नहीं इतना नासमजदा तो है नहीं है तो मैं ऐसा मानता हूँ कि उन लोगों से उम्मीद करना, जो हजारों सालों से हमारे विरोधी हैं, जिन लोगों ने इस देश में वर्न व्यवस्ता का निर्मान किया, जिन लोगों ने इस देश में जाती व्यवस्ता का निर्मान करके 6277 जाती के टुकडों में हमें बाटा, अंग्रेदों ने तो हिंदू मुसल्मान दो ही टुकडों में बाटा था मगर ब्रामनों ने 6247 जाती के टुकडों में बाटा 1703 चडुलकास की जातिया है 801 आदिवासियों के टुकडे है 3743 OBC के टुकडे है तीनों को विलाकर 6247 टुकडे है इतने टुकडे उनों लोगों ने किये और उनोंने ही हमें कहा कि अंग्रेदों ने बाटो और राज करो इस सिथान पर काम किया बास सही है अंग्रेदों ने बाटो और राज करो के सिथान पर काम किया मगर अंग्रेजों ने हिंदू मुसलमान दो टुकडों में बाटा ब्रामनों ने 6247 जाती के टुकडों में बाटा और ये अजारों सालों से बाटा समराट ब्रधत मौरिय की हत्याँ उस्यमित्र शुंगब ने ईसा पुर्व एक सो पचासी को करने के बाद से ले कर अब तक तब से चल रहा है मामला आसे नहीं दो-ड़ाई हजार साल से चल रहा है और दो-ड़ाई हजार साल से चलने के बाद उन लोगों ने हम लोगों को 6237 जातीों के टुकडों में बाटा उन लोगों से हम उम्मीद करते हैं कि वो हम लोगों के लिए मान सम्मान सम्ता सुदंत्रता बंदूता और न्याय पर आधारित समाज बना कर दे दे हम उनसे उम्मीद करते है मुझे लगता है यह सोचने का एक तरीका है सोच ही लोगों को जगाती है सोच ही लोगों को जोडती है सोच ही लोगों को शक्ती में रुपांतरित करती है मगर जो सोच हम व्यक्त कर रहे हैं उससे शक्ती का निर्मान होने वाला नहीं है मैं ऐसा मानता हूँ आप लोगों को घलत लगता होगा आप लोगों को विचार करनी की आजादी है मैं गए नहीं कह रहा हूँ कि आप लोगों को अपना विचार करनी की आजादी नहीं है मगा मुझे भी उसी तरह से अपना विचार व्यक्त करने की आजादी है इसी लिए कह रहा हूँ मैं ऐसा मानता हूँ कि इससे आप लोगों का स्वाविमानी, स्वावलंबी, आत्म निर्भर, आंदोलन, निर्मान होने वाला नहीं है जिस तरह से आप विचार व्यक्त करते हैं उस तरीके से आप लोगों का स्वाविमानी, स्वावलंबी, आत्म निर्भर, आंदोलन, निर्मान होने वाला नहीं है अगर आप लोगों का स्वाविमानी स्वावरंबी आत्म निर्भर अंदोर निर्मान होने वाला नहीं है तो फिर आप लोगों को मांगते रहने के अलावा कोई विकल्प नहीं आप लोगों को निरंतर मांगते रहने का काम करते रहना पड़ेगा मुझे लगता है कि काशी राम जी ने उस विचार का संगटी तुरुफ से त्याग किया कि दूसरे लोग हमारा भला करने का काम करे दूसरे लोग हमारा कल्यान करने का काम करे दूसरे लोग हमारा उधार करने का काम करे मुझे लगता है ये विचार हम लोगों का उधार करने का सही वास्तवी करास्ता नहीं इसे निशित रुफ से हम लोगों का रास्ता सही नहीं हो सकता हम लोगों को ऐसा लगता है कि हमें पिछलग्गू बनने से भी हमारा उधार हो सकता है ऐसा भी हमारे लोगों का सोच है कि हम जब पीछे लग्गू बने रहेंगे दूसरों के पीछे पीछे चलते रहेंगे तो हमारा उधार हो जाएगा और वो लोग हमारा उधार कर लेंगे यह समश्याए हमारी और समाधान अटल बिहारी समश्याए हमारी और समाधान अटल भी हारी कर लेगा तो ये होने वाला नहीं है और इस तरह की विचारधारा मुझे ऐसा लगता है सही नहीं है इसलिए आपको अपना स्वावरंबी, स्वाविमानी आत्म निर्भर आंदोलन निर्मान करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है कोई अल्टरनेटिव नहीं है ये निर्मान करना होगा ये आपका रास्ता भविश्य में हो सकता है इस रास्ते पर आप लोगों को अमल करना होगा तो मुसल्मानों को एक बड़ा मिसंडेस्टेंडिंग है के बीजेपी के लोगों को अनुसूचित जाती और जनजाती के लोग बड़ी संख्या में वोड़ दे रहे आपके पास बीजेपी को हमारे लोगों ने वोड़ दे कर चुनाव जित कर लाया कोई है फैक्ट है कोई आगड़े है मैं आपको बताता हूँ 303 सीटे लोग सभा में वीजेपी की चुन कर आई और उस 303 में 76 सीटे शेडूल कास्ट और शेडूल ट्राइब की रिजर्व सीटे चुन कर आई 6 जनवरी 1950 को जब समिधान लागू हूँ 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 था उसके बाद कॉंग्रेस के भी शेडूल कास्ट और शेडूल ट्राइब की सीटे चुन कर आदी थी मैं आपको हिस्टोरिकल फैक्ट के आदार पर बता रहा 26 जनवरी 1950 को जब समिधान लागू हूँ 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 1952 को पर्थम लोग सभा का चुना हूँ हूँ उस समय भी सबसे ज़्यादा सीटे कॉंग्रेस की शेडूल कास्ट शेडूल ट्राइब की चुन कर आई गांदी जी की वज़े से शेडूल कास्ट शेडूल ट्राइब को लोगों को जॉइंट उलोक्टेट ठोपा गया और इस जॉइंट उलोक्टेट की वज़े से schedule cast की संख्या 15 प्रतिशत और 7.5 प्रतिशत आदिवासियों की संख्या मान लो कि schedule cast की reserve seat है वो 100% 15% वोट अगर किसी seat को दे देते है तो भी वो reserve seat वाला आद भी चुन कर नहीं आ सकता कितने लोगों को यह पता है यह जो joint look rate है एक constitutional system है एक article 332 एक आर्टी का 330 एक जो विदान सभा और लोग सभा के लिए joint look rate है इस joint look rate दे Congress की ज़्यादा seat चुनवा कर लाई बाबा सब अमबेट करके जिवित होते हुए चुनवा कर लाई बाबा सब अमबेट करके हयात होते हुए जितवा कर लाई मैं एक जमपल देकर आपको बता रहा हूँ है जूड़ बात है यही बात थी बाबा सब अमबेट करने राउंटेबल कॉंफरेंस बे चरुल कास के लोगों को सेपरेट उलोक्टेट देने की मांग की थी वो अंग्रेज होनी इस बात को स्विकार किया गांदी जी ने जबरदस्ती करके उपवास करके हमारे लोगों पर बाबा सब अमबेट कर पर हमारे लोगों पर जॉइंट लोक्टेट थोपा यह थोपनी की वज़े से कांद्रेज की ज़्यादा सीटे एस इस टी की चुन कर आती है और यस्टी यस्टी के साथ साथ जब बीजेपी सरकार में आती है तो बीजेपी की भी आती है क्या यह कहा जाए कि कुछ साल तक गांदी जी ने कांद्रेस की मदद की और अभी गांदी जी जोइंट लोक्टेट उनको आथ था तो वो जो इंटुलोक्टेट के तहट आज गांदी जी की वज़े से बीजेपी की सीटेचादा चुन कर आ रही है क्योंकि सिस्टम है 330 और 332 पढ़ लेना आर्टीकल सविधान का बाबा साब आमबेटकर ने ही सविधान लिखा बाबा साब आमबेटकर ने सविधान सुबूर्द किया सविधान सबा को और कहा कि सारी बातों से सविधान के मैं सहमत नहीं हूँ कितने लोगों पता है सविधान का गर्व और गवरों किया जाना चाहिए मगर बाबा साब आमबेटकर कहते हैं कि सभीधान की लिखीवी सारी बातों से मैं सहिमत नहीं हो यह क्या करें यह जॉइन्ट उलक्टेट से बाबा सबाम बेट कर सहिमत रही थे 131 मेंबर पार्लामिन चुन कर जाते है शडूल कास्ट और शडूल टाइफ के मैं आपको स्टेंप पेपर पर लिखवाता हूँ आदाद भारत में सेंटल की कोई भी सरकार चाहे कांग्रेस की हो चाहे बीजेपी की हो कोई भी सरकार आज तक शडूल कास्ट और शडूल टाइफ के सपोर्ट के बगएर दिल्ली में नहीं बनी लिखवा लेना और जाज कर लेना जो कह रहा हूँ कोई भी सरकार कांग्रेस की हो बीजेपी की हो 131 मेंबर पार्लामेंट शडूल कास्ट और शडूल टाइफ के चॉइंट लोक्टेट में चुन कर जाते है और इनके सपोर्ट के बगएर तिल्ली में कोई भी सरकार सेंटर की नहीं बनती है इवन बीजेपी की और नरेंद्र मोदी की कल की जोजा 14 की सरकार 2019 की सरकार 2019 के सरकार में 303 सीटों में 76 सीटे SC और EST की बीजेपी की चुन कर गई है SC और EST के लोगों ने ओड दिया इस वजे से वो चुन कर गए हैं ऐसा मुसलमान मानते हैं अलग बात हैं उनको सबज नहीं है ये मिसंडेस्टेंडिंग रहने से इतिहाद काईम नहीं हो सकता एकता काईम नहीं हो सकती और इससे हमारा तमाम मजलुमों का नुकसान होता है इस तरह की धारनाओं के वजे से इस तरह के विचार की वजे से मैं मुसलमानों को ये अनुलोद करता हूँ कि वो सेपरेट लोक्टेट का अभधेन करे वो जॉइन्ट लोक्टेट का अभधेन करे 1907 में लखनो पैक्ट में मुसल्मानों को सेप्रेट लोक्टेट मांगा गया और मुसल्मानों को सेप्रेट लोक्टेट दिया गया सेप्रेट लोक्टेट की वज़े से मुसल्मानों की लीडर्शिप तयार हुई वो सेप्रेट लोक्टेट हमारे लोगों पर नहीं होने दिया गया, गांदी जी के द्वार, मैं इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ, कि हमारे जो लोग है, एक समश्चा हमारी है, नैस्टनल लेवल की समश्चा है, कि हम लोग इखटा नहीं आते है, मगर जॉइन्टू लोक्टेट हमें इखटा आने देता है, लोगों को जॉइन्ट लोक्टेट में चुनकर जाने वाले लोगों को दलाल और भडूवा कहा, ए बाबा सब अंबिर करने कहा, कि ए जॉइन्ट लोक्टेट से चुनकर जाने वाले लोग दलाल और भडूवे हैं, हम दलालों को ही अपना नेता मानेंगे, हम दलालों को ही तो फीर अमारा अन्दोलन कैसे खड़ा होगा हमारा स्वामիमानी स्वाबनंडी आत्मनिर्भरा अंदोलन कैसे खड़ा होगा नहीं खड़ा हो सकता विश्वेंदू परिशद के लोग Стेडूल काश, सेडूल ट्रायप और बैकटोरे क्लास के लोगों को इंदु कहते हैं मैं चुनवती देकर ब्रामनों को कहता हूँ कि आपके कौने से धर्म गरंथ में हमें हिंदु लिखा हुआ है एक बार पढ़कर दिखाओ जो लो बnt चुनवती देता हूँ तमाम ब्रामनों को सारे देश के ब्रामनों कौन से धर्मगरंठ में आप लोगों ने लिखा हुआ कौन से धर्मगरंठ में A.C.S.T.O.B.C. को हिंदू लिखा हुआ है जल बताओ एचुनोती देता हुमें लोगों को दिखाओ कहा हिंदू लिखा हुआ है आप लोगों की वेवस्ता में, वर्न वेवस्ता में हम हिंदू नहीं है, जाती वेवस्ता में हम हिंदू नहीं है, अस्पुरुष्यता में हम हिंदू नहीं है, शुद्रत वो जो पिछडे वर्ख पर थोपा गया है, वहां हिंदू नहीं है, महिलाओं को दास बनाया गया, ज झानी को बिंग धारन करने का दिखार नहीं है हमारे ACST please को जने बढरने का धारन करने का दिखार नहीं है थीक है तुमारी मा को भी नहीं चो Natomiast गीजार को अधिवासी है उन लोगों को आपने इस व्यवस्ता में सेंगरेट किया हुआ है ये सारी बाते तुमारी व्यवस्ता में हैं वहां कही पर भी हिंदू नहीं है कही पर भी आपके द्वारा लिखा गया कही पर भी हिंदू नहीं है और जब शेडूल कास, शेडूल ट्राइप, OBC का आदमी जब अपने को हिंदू कहता है तो आरक्षन कैसे मिलेगा जब शेडूल कास, शेडूल ट्राइप, OBC का आदमी अपने को हिंदू कहेगा वो आरक्षन मांगने का अधिकारी कैसे है जिसादार पर आरक्षन मांगेगा वो इसलिए जो हिंदू के नाम पर सरकार बना कर चला रहे हैं उनकी सरकार में आरक्षन के मुद्धे पर कोई चर्चा नहीं होती आरक्षन के मुद्धे पर बीजेपी की सरकार में चर्चा क्यों नहीं होती क्योंकि एक साथ दो बातों की चर्चा नहीं हो सकती या तो हिंदू की चर्चा होगी या तो आरक्षन की चर्चा होगी जहां हिंदू की चर्चा होगी वहां आरक्षन की नहीं हो सकती जहां आरक्षन की होगी वहां हिंदू की चर्चा नहीं हो सकती अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले